आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्माइल की ने ने ये वाली नहीं मैं बात करा हूँ EBM की जो न्यू प्रोड़क्ट लाउंच होई है स्माइल डोनट्स हम बात करेंगे उस प्रोड़क के बारे में Actually है ये केक ही मगर बस शेप डोनट वाले बना दिये और उस पर स्ट्रावबेरी या चॉकलेट की लेर लगा के थोड़ा सा स्प्रिंकिल कर दिये Product की प्राइस इस 25 रुपीस और ये मार्केट में हर जगा अवेलेबल है Smile Donuts की फुल दबा के मार्केटिंग हो रही है टीवी, सोशल मीडिया, इन स्टोर Product का main target audience definitely बच्चे है अगर हम packaging की बात करें तो packaging no doubt attractive सी है Product की back पर देखें तो एक line मैंशन है कि guarantee to put a smile on your face Product की ads campaign और communication के थूप ये बताया जा रहा है कि आप इस product को खाएंगे, इस donut को खाएंगे तो आपके चेहरे पर खुद बखुद खुशी आजेगी एक smile आजेगी अब असल पॉइंट दरब आते हैं और बता करते हैं कि ये product कितनी nutritious, कितनी healthy है आप इसको कितना जादा consume कर सकते हैं, especially बच्चे अगर आप pack की back side पर देखें, तो उसमें nutrition facts mentioned है विच से कि इसके per 100 gram consume करने पर आपको 450 calories मिलेंगी total fat कोई 24.5 gram में लेगा, इसमें saturated fat का जो part है वो 8.5 grams है cholesterol 51.7 mg, then sodium 197 mg, total carbohydrate यानि कि इसका major part again carbohydrate से कब़र हो रहा है, that is 50.2 grams and I don't know कि कौन सा source use करके इन्होंने protein का 5.8 gram count किया हुए I'm sure egg होगा, keep in mind कि जो सारी calculations में mentioned है वो 100 grams की है means कि ये pack जो 38 gram का है, इसको आप 3 ये 2.5 करें कि तो इस सारी calculation बनेंगी अगर हम इस particular pack की 38 gram का जो है, इसकी अगर हम nutritional value निताले तो 171 calories जो है इस pack को consume करेंगे हमें मिलेंगी but in calories का major part is sugar, means के empty calories अगर इसके ingredients की बात करें, तो it has wheat flour, sugar, egg, sunflower oil, whey powder milk, skim milk replacer, invert syrup, palmoline oil, hydrogenated palm oil और इसके साथ-सके इसके अंदर emulsifiers है, gum arabic है, और इसके साथ-सके अंदर permitted food colors, उसकी पूरी range है 171, 129, etc. Levening agent है, sodium, trisodium citrate है, stabilizers है, food colors है, see, कुछ ingredients के इलावा, सब artificial colors and flavors and preservatives add हुए है अगर आप Google करेंगे, तो आपको may be यह सारे ingredients या जो भी चीज़े एड होई है, वो safe for human consumption शो करेंगे और there are studies where they say, इन chemicals के बहुत जादा use से बहुत जादे complications हो सकती है यह सारे facts review करने के बाद, मैं आपको personally suggest नहीं करूँगा कि इस product को बहुत जादे use किया जाए कभी कबार चलता है, बट मसला ही होता है कि अगर ऐसी product हम बच्चों को कभी कबार भी खिला दें, तो वो addicted हो जाते है, पार बार demand करते है So it's up to you, क्या आप इसको अपने बच्चों के lunch box में रखते है या नहीं बसे smile ने खुशी के लिए और भी बहुत सारे तरीक है